Hello students, in this lecture I will discuss about the biology of Agrobacterium. Agrobacterium is a natural plant genetic engineer used for the transgenesis in the plants. यानी जो एग्रोबैक्टीरियम होता है उसको हम एज ए वेक्टर यूज करते हैं प्लांट्स में जीन को डिजायर्ड जीन को ट्रांसफ़र करवाने के लिए। Agrobacterium is a naturally occurring gram negative bacteria. Agrobacterium क्या होता है? ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया होता है, जिसमें जो जनरली किसमें प्रेजेंट होता है? सोइल में प्रेजेंट होता है with the two common species. यानी एग्रोबैक्टीरियम की दो कॉमन स्पीसीज होती है, एक होती है एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसियंस एंड दूसरी होती है Agrobacterium rhizogenes. These are being considered as the natural genetic engineers. यानी ये जो एग्रोबैक्टीरियम है इसकी ये जो दोनों स्पीसीज है ट्यूमिफेसियंस एंड राइजोजेंस, इनको हम natural plant genetic engineers use करते हैं क्योंकि इनके अंदर ability to transform the plants, यानी प्लांट्स के इन, अ, बैक्टीरिया के अंदर क्या होती है, ये प्लांट्स में जीन को ट्रांसफ़र करवा सकते हैं, यानी ट्रांसफॉर्मेशन की एबिलिटी होती है, इसलिए हम एग्रोबैक्टीरियम को as a natural genetic engineer use करते हैं। जो दो स्पीसीज होती हैं एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसियंस, उसका जो प्लाज्मिड होता है हम उसे क्या बोलते हैं, टी आई प्लाज्मिड, एंड जो दूसरी स्पीसीज होती है राइजोजेंस, उसके प्लाज्मिड को क्या बोलते हैं, आर आई प्लाज्मिड। जो टी आई प्लाज्मिड होता है वो किसके अंदर मिलता है, ट्यूमिफेसियंस के अंदर। T I means tumour inducing, T I means tumour inducing, tumour inducing means ये प्लांट में गोल्ड डिजीज कोज करता है, क्या करता है, क्राउन गोल्ड डिजीज। एंड दूसरा क्या होता है, आर आई यानी रूट इंड्यूसिंग डिजीज। ये, अ, किस में मिलता है, एग्रोबैक्टीरियम राइजोजेंस में। आर आई क्या है, रूट इंड्यूसिंग, यानी जो बैक्टीरिया का प्लाज्मिड है, एग्रोबैक्टीरियम का जो प्लाज्मिड है T I plasmid and R I plasmid, हम उसको क्या करते हैं, एज ए वेक्टर यूज करेंगे, as a plasmid vector use कर सकते हैं for the transformation in the plants. यानी प्लांट्स में किसी डिजायर्ड जीन को ट्रांसफर करने के लिए हम T I plasmid and R I plasmid का यूज कर सकते हैं, इसलिए हम इन्हें क्या बोलते हैं, natural genetic engineers. In nature wild type Agrobacterium tumefaciens, यानी नेचुरली क्या होता है, जो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसियंस होता है वो क्या करता है, ट्यूमर कोज करता है, और उस डिजीज को क्या बोलते हैं, crown gall disease in the dicot plants. यानी Agrobacterium ट्यूम ट्यूमिफेसियंस क्राउन गोल्ड डिजीज करता है इन दी डाइकोट प्लांट्स। मोनोकोट्स को ये इन्फेक्ट Agrobacterium ट्यूमिफेसियन इन्फेक्ट नहीं कर पाता है, क्योंकि जो डाइकोट प्लांट्स होते हैं जब वो इंजर्ड हो जाते हैं या उनकी सेल्स वाउंड होती है तो क्या होता है, वो एक केमिकल कंपाउंड रिलीज करती है एसिटोसिरंजिनोन, और वो किसमें प्रेजेंट होता है, सिर्फ सिर्फ डाइकोट प्लांट जब इंजर्ड होते हैं तब एसिटोसिरंजिनोन को क्या करते हैं, रिलीज करते हैं। वाइल जब मोनोकोट इंजर्ड होते हैं तो वो क्या नहीं करते, एग, ये जो एसिटोसिरंजिनोन है उसको रिलीज नहीं करते। और ये बैक्टीरिया क्या करता है, एसिटोसिरंजिनोन को क्या करता है, सेंस करता है, तब क्या करेगा, ये इन्फेक्ट करेगा। यानी इसको स्टिमुलस मिलता है एसिटोसिरंजिनोन से, और वो स्टिमुलस कौन दे सकते हैं, सिर्फ डाइकोट प्लांट। मोनोकोट्स के अंदर क्या नहीं रिलीज होता, acetosyringone. And by transferring a defined segment of DNA, यानी जो एग्रोबैक्टीरियम वो क्राउन गोल्ड डिजीज कोज करता है, क्यों डाइकोट प्लांट्स में, by transferring a defined segment of DNA, यानी ये अपना एक खुद का डीएनए ट्रांसफ़र करता है, डीएनए का पार्ट ट्रांसफ़र करता है प्लांट के अंदर, प्लांट के जीनोम के अंदर, जो क्या करवाता है, वो जो ट्रांसफर्ड डीएनए है वो क्या करवाएगा, क्राउन गोल्ड डिजीज कोज करवाता है, यानी सेल्स को हाईली डिवीजन, हाईली डिवाइड करवाता है, जिससे क्या हो जाता है, ट्यूमर लाइक फॉर्मेशन हो जाती है प्लांट में, तो उससे क्या बोलते हैं, क्राउन गोल्ड डिजीज। और जो डीएनए होता है हम उसे क्या बोलते हैं, टी डीएनए या फिर ट्रांसफर डीएनए। ये डीएनए क्या करता है, बैक्टीरिया का जो टीआई प्लाज्मिड है उससे जो प्लांट का नेचुरल जीनोम है उसमें क्या होगा, ट्रांसफर्ड होता है from its Ti plasmid into the nuclear genome of the plant cells. जो सेकंड स्पीसीज होती है Agrobacterium rhizogenes, this species cause hairy root disease in the plants, यानी हेयरी रूट डिजीज कोज करती है, यानी रूट इंड्यूसिंग होती है, हेयरी रूट को फॉर्मेशन करती है, excessive hair hairy root formation करती है, तो ये क्या होती है, हेयरी रूट डिजीज। एंड जो टीआई प्लाज्मिड होता है वो क्या करता है, ट्यूमर इंड्यूसिंग होता है प्लांट में अंदर, मैंने सेल्स को हाईली डिवाइड करवाता है। क्यों करवाता है, क्योंकि अपना वो जो डीएनए ट्रांसफर करता है, टी डीएनए या ट्रांसफर डीएनए, उसके अंदर ऐसी जीन्स प्रेजेंट होती है जो सेल जो सेल्स को डिवाइड करवाती है, हाईली डिवाइड करवाती है। एग्रोबैक्टीरियम में हम टीआई प्लाज्मिड के बारे में पढ़ेंगे। टीआई प्लाज्मिड या फिर tumour induced, tumour inducing based vector, यानी जो Agrobacterium ट्यूमिफेसियंस का प्लाज्मिड होता है उसे क्या बोलते हैं, टीआई प्लाज्मिड, और इसको हम एज ए वेक्टर यूज करते हैं प्लांट्स को ट्रांसफॉर्म करने के लिए। जो टीआई प्लाज्मिड होता है वो लार्ज साइज होता है, about 200 kilo base pair size, यानी टीआई प्लाज्मिड का साइज कितना होता है, 200 kilo base pair. It has a defined DNA segment called T D N A, यानी जो टी आई प्लाज्मिड होता है उसका एक डिफाइंड डीएनए सेगमेंट होता है जिसे हम क्या बोलते हैं, टी डीएनए। और ये टी डीएनए क्या होता है, बैक्टीरिया से प्लांट जीनोम के अंदर क्या होता है, ट्रांसफ़र होता है, which is transformed, transferred और transformed to the plant cell. इसे क्या बोलते हैं हम, टी डीएनए। जैसे ये क्या है, टी आई प्लाज्मिड है। टी आई प्लाज्मिड में क्या होता है, एक तो होता है ट्रांसफर्ड रीजन यानी टी डीएनए या फिर ट्रांसफर्ड डीएनए। इसके दोनों साइड फ्लैंक्ड रीजन यानी दोनों साइड में क्या प्रेजेंट होते हैं, एक डायरेक्ट रिपीट सीक्वेंस प्रेजेंट होती है जिसे हम क्या बोलते हैं, राइट बॉर्डर सीक्वेंस या फिर लेफ्ट बॉर्डर सीक्वेंस। यानी टी डीएनए के दोनों साइड, एक साइड होती है लेफ्ट बॉर्डर सीक्वेंस, एक होती है राइट बॉर्डर सीक्वेंस प्रेजेंट होती है। और ये सीक्वेंस क्या होती है, डीएनए ट्रांसफ़र के लिए एसेंशियल होती है, यानी ये डीएनए ट्रांसफ़र में हेल्प करती है, बैक्टीरिया टू प्लांट सेल में डीएनए को ट्रांसफ़र करवाती हैं। और क्या होता है इसमें, एक विर जीन्स होती है यानी विर रीजन या फिर वायरुलेंस जीन्स होती हैं। विर जीन्स क्या करवाती हैं, यानी disease causing, crown gall disease causing. ये जीन्स क्या होती हैं, ग्रुप ऑफ जीन्स होते हैं, vir A, vir B, vir C, D E F G H. ये जीन्स क्या करवाती हैं, जो टी आई प्लाज्मिड का टी डी एन ए होता है उसको ट्रांसफ़र करवाती हैं। यानी इस, ये जो सर्कुलर डीएनए है इसको पहले क्या करेंगे, कट करवाएंगे, उन, उन प्रोडक्ट्स के लिए, एंजाइम्स के लिए कौन कोड करता है, वायरुलेंस जीन, फिर ट्रांसफ़र करवाएंगे, चैनल क्रिएट करेंगे, एंड जो होस्ट प्लांट सेल है उसके जीनोम के अंदर भी टी डी एन ए को इंसर्ट कौन करवाएगी, वायरुलेंस जीन्स। यानी वायरुलेंस जीन्स जो होती है वो स्पेसिफिक प्रोडक्ट के लिए एनकोड करती है, और वो प्रोडक्ट क्या करते हैं, इस टी डी एन ए को होस्ट सेल के अंदर या प्लांट सेल के अंदर टी डी एन ए को ट्रांसफ़र करवाते हैं। एक क्या होता है, और रीजन यानी origin of replication region present होता है टी आई प्लाज्मिड में, एंड अनदर एक सीक्वेंस प्रेजेंट होती है डीएनए की जिसे हम क्या बोलते हैं, ओपाइन कैटाबॉलिज्म रीजन। यानी ये जो ओपाइन कैटाबॉलिज्म रीजन, रीजन है इसके अंदर जो जीन होती है वो ओपाइन के कैटाबॉलिज्म के लिए एंजाइम्स को कोड करती है। यानी जो एंजाइम्स ओपाइन को ब्रेक कर सके उसके लिए क्या करती हैं, कोड करती है ये ओपाइन कैटाबॉलिज्म रीजन की जीन, जीन्स। ओपाइन क्या होता है, ओपाइन केमिकल कंपाउंड होता है जो एमिनो एसिड या फिर कीटो एसिड या दूसरा किसका हो सकता है, एमिनो एसिड और शुगर का कॉम्बिनेशन होता है। और जो बैक्टीरिया होता है एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेसियंस, वो ओपाइन कंपाउंड्स को क्या करता है, एज ए कार्बन और नाइट्रोजन सोर्स यूज करता है। तो वो जो कार्बन और नाइट्रोजन सोर्स है उसको डाइजेस्ट या फिर कैटाबोलाइट करने के लिए ओपाइन कैटाबॉलिज्म रीजन के अंदर जीन्स प्रेजेंट होती है, जो क्या करवाती है, उसका कैटाबॉलिज्म करवाती है ओपाइन का। तो क्या है, टी डीएनए प्रेजेंट था, कितना साइज है, जो टी आई प्लाज्मिड का साइज कितना है, 200 के बी यानी किलो बेस पेयर। जो टी डीएनए होता है उसका साइज कितना होता है, 15 टू 30 किलो बेस पेयर।
15 to 30 kilo base pair. यानी जो अलग-अलग स्ट्रेन होती है बैक्टीरिया की उसमें अलग-अलग, अ, T D N A size होता है, किसी के अंदर 15 किलो बेस पेयर साइज होता है, किसी के अंदर 30 किलो बेस पेयर साइज होता है। तो टी डी एन ए का साइज किसके ऊपर डिपेंड करता है? स्ट्रेन के ऊपर डिपेंड करता है। T D N A is flanked by 25 base pair sequence of imperfect direct repeats known as the border sequences. यानी टी डी एन ए के साइड में क्या प्रेजेंट होती है? 25 बेस पेयर की सीक्वेंस होती है, जिसे हम 25 बेस पेयर की imperfect direct repeat sequence present होती है, जिसे हम क्या बोलते हैं? बॉर्डर सीक्वेंसेस। यदि बॉर्डर सीक्वेंस राइट साइड में प्रेजेंट है तो क्या बोलते हैं उसे? Right border sequence, and left side में प्रेजेंट है तो लेफ्ट बॉर्डर सीक्वेंस। एंड ये जो बॉर्डर सीक्वेंसेज होती है ये क्या होती हैं? Not transfer to the plant. यानी ये जो टी डी एन ए के साइड में दोनों जो बॉर्डर सीक्वेंस प्रेजेंट है वो क्या नहीं होती, खुद तो अपना अप, अपने आप को क्या नहीं करवाएँगी, प्लांट सेल के अंदर ट्रांसफर या ट्रांसफॉर्म नहीं करवाएँगी, लेकिन ये असेंशियल होती हैं टी डी एन ए को ट्रांसफर करवाने के लिए। अगर ये बॉर्डर सीक्वेंस प्रेजेंट नहीं है तो T D N A bacterial cell से प्लांट सेल में ट्रांसफर नहीं होगा। और ये खुद क्या होते हैं, लेफ्ट एंड, अ, जो राइट बॉर्डर सीक्वेंस, ये खुद क्या नहीं होती, प्लांट सेल के अंदर ट्रांस-, ट्रांसफर नहीं होती। ये सिर्फ क्या करती हैं, हेल्प करती हैं टी डी एन ए को ट्रांसफर करवाने के लिए। The border sequences are not transfer to the plant but are involve in the transfer process, यानी इन्वॉल्व होती है ट्रांसफर प्रोसेस में। राइट बॉर्डर इज नेसेसरी, जो राइट बॉर्डर सीक्वेंस होती है वो नेसेसरी होती है डीएनए ट्रांसफर करने के लिए प्लांट में, या फिर डीएनए इंटीग्रेशन, यानी जो ट्रांसफर डीएनए है उसको फिर, अ, प्लांट सेल के जीनोम के साथ क्या करवाना, इंटीग्रेट करवाने में भी कौन नेसेसरी होता है, राइट बॉर्डर सीक्वेंस। यानी अगर right border sequence, अ, टीआई प्लाज्मिड में प्रेजेंट नहीं है तो क्या नहीं होगा, डीएनए ट्रांसफर एंड इंटीग्रेशन नहीं होता है। Outside the T DNA region a cis element is present designated at overdrive sequence. यानी ये जो टी डीएनए रीजन है और जो राइट बॉर्डर सीक्वेंस है इसके बीच में एक ओवरड्राइव सीक्वेंस प्रेजेंट होती है, डीएनए की सीक्वेंस प्रेजेंट होती है जिसे हम क्या बोलते हैं, overdrive sequence near the right border. यानी राइट बॉर्डर की साइड क्या होती है, एक ओवरड्राइव सीक्वेंस प्रेजेंट होती है। Right border sequence and T DNA के बीच में ओवरड्राइव सीक्वेंस प्रेजेंट होती है जो कि डीएनए ट्रांसफर के लिए क्या होती है, एफिशिएंट होती है। यानी डीएनए ट्रांसफर में रिक्वायरमेंट होती है किसकी, ओवरड्राइव सीक्वेंस की। कहाँ होती है, राइट बॉर्डर की side overdrive sequence, overdrive sequence. ठीक है, टीआई प्लाज्मिड की स्ट्रक्चर क्या क्या रीजन होते हैं इसके अंदर, right border, left border, T DNA, vir genes, origin of replication and opine catabolism region.
बैक्टीरियल प्लाज्मिड में जो टी डी एन ए होता है, उस टी डी एन ए में क्या है, फाइटो हार्मोन्स एंड ओपाइंस के लिए जीन प्रेजेंट होती है। ये टी डी एन ए जो कि बैक्टीरियल सेल से प्लांट सेल में ट्रांसफर्ड होता है, उसके अंदर जीन्स प्रेजेंट होती है for the phyto hormones. Phyto hormones means या फिर ग्रोथ रेगुलेटर्स। फाइटो हार्मोन्स कौन कौन से, जैसे ऑक्सिन या फिर साइटोकाइनिन के लिए। ऑक्सिन एंड साइटोकाइनिन क्या करवाते हैं, सेल डिवीजन। और इसी वजह से क्या होता है, ये बैक्टीरिया जब प्लांट सेल को इन्फेक्ट करता है तो ट्यूमर कोज कर सकता है। Means tumour means proliferation of the cells, proliferation means uncontrolled cell division of the cells, यानी जब सेल अनकंट्रोल्ड मैनर में डिवाइड करे तब क्या होता है, ट्यूमर फॉर्मेशन होता है। और ये जो टी डी एन ए होता है इसमें जीन्स प्रेजेंट होती है for the phyto hormones and opines के लिए जीन्स प्रेजेंट होती है, जो कि प्लांट सेल में जाके क्या करती हैं, अपने आप को एक्सप्रेस करती हैं। क्योंकि प्लांट सेल में जाके ही तो हमें क्या है, फाइटो हार्मोन्स की जो जीन्स हैं उनका प्रोडक्शन ऑक्सिन एंड साइटोकाइनिन का प्रोडक्शन करवाना है, और वही ऑक्सिन एंड साइटोकाइनिन फिर क्या करवाते हैं, सेल डिवीजन में हेल्प करते हैं। The over production of phyto hormones, जो फाइटो हार्मोन्स होते हैं यानी ऑक्सिन एंड साइटोकाइनिन होते हैं, at the site of infection, यानी जब प्लांट सेल इंजर्ड होती है या प्लांट सेल, अ, को बैक्टीरिया इन्फेक्ट करता है, तब जो साइट ऑफ इन्फेक्शन होती है उसमें क्या होता है, फाइटो हार्मोन्स का ओवर प्रोडक्शन हो जाता है, यानी साइटिन, अ, साइट, साइटोकाइनिन एंड ऑक्सिन का ओवर प्रोडक्शन होता है। और ये जो साइटोकाइनिन का ओवर प्रोडक्शन ये क्या करवाता है, proliferation of the wound cells, यानी जो इंजर्ड सेल्स है उनके अंदर क्या करवाता है, प्रोलिफरेशन यानी हाई सेल डिवीजन करवाता है। और हाई सेल डिवीजन से करने से क्या होता है, गाल फॉर्मेशन या फिर tumour formation, gall, tumour gall disease या क्राउन गोल्ड डिजीज क्या करता है, कोज करता है। That can harbour a population of bacteria, यानी फिर ये जो ट्यूमर फॉर्मेशन है या क्राउन गोल्ड फॉर्मेशन है इसके अंदर क्या है, high amount, large amount of bacterial population क्या कर सकती है, लिव कर सकती है। जो ओपाइंस होते हैं, मैंने आपको बताया था ओपाइंस क्या होते हैं, opines are of different types. Opine थे क्या, condensation of the amino acid with keto acid और condensation of amino acid with the sugar compounds होते हैं। और ओपाइंस प्लांट्स के अंदर क्या होते हैं, डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, नोपालाइन, ऑक्टोपाइन एंड एग्रोपाइन। इसी के हिसाब से हम क्या बोल सकते हैं, टी आई प्लाज्मिड को nopaline T I plasmid, octopine T L plasmid, agropine T I plasmid. यानी अलग-अलग स्ट्रेन्स के अंदर अलग-अलग ऑक्टोपाइंस प्रेजेंट होते हैं, किसी के अंदर नोपालाइन प्रेजेंट होता है, किसी के अंदर ऑक्टोपाइन प्रेजेंट होता है, किसी के अंदर एग्रोपाइन प्रेजेंट होता है। ये जो ओपाइंस होते हैं वो होते क्या हैं, condensation product of either an amino acid and a keto acid. या तो क्या होते हैं ये कंडेंसेशन प्रोडक्ट होते हैं amino acid and keto acid का, या फिर किसका प्रोडक्ट होते हैं condensation, अमीनो एसिड एंड शुगर का। यानी जब शुगर एंड अमीनो एसिड का कंडेंसेशन होता है तो क्या बनते हैं? ओपाइंस। या फिर amino acid and keto acid का कंडेंसेशन होता है तभी क्या होती है? ओपाइन कंपाउंड्स की सिंथेसिस होती है। ओपाइंस को बैक्टीरिया क्यों सिंथेसाइज करते हैं? क्योंकि वो उनको एज ए कार्बन और नाइट्रोजन सोर्स यूज करते हैं and catabolised by the bacteria. T D N A region के साइड में राइट बॉर्डर सीक्वेंस के बाद जो रीजन प्रेजेंट था वो क्या था? ओपाइन कैटाबॉलिज्म रीजन, यानी उस रीजन के अंदर जो जीन्स थी वो क्या करती हैं? ओपाइन कैटाबॉलिज्म के लिए प्रो, प्रोटीन्स या फिर एंजाइम्स के लिए कोड करती है जो क्या करें, ओपाइन को कैटाबोलाइज्ड करवा सके, यानी उसका डाइजेशन करवा सके। और ओपाइन का कैटाबॉलिज्म होने से क्या होता है? कार्बन एंड नाइट्रोजन निकलते हैं, जिसको bacteria as a carbon nitrogen source opines को यूज करता है। ये क्या था? ओपाइंस एंड जो टी डी एन ए का होता है उसके अंदर कौन कौन से फाइटो हार्मोन्स प्रेजेंट होते हैं, वो क्राउन गोल्ड डिजीज कैसे कोज करता है। उसके बाद है genes required for the transfer of T D N A, यानी ये टी डी एन ए जो कि प्लांट सेल के अंदर ट्रांसफर्ड होगा, इसके अंदर इसके ट्रांसफर के लिए कौन कौन सी जीन रिक्वायर्ड होती है। मैंने आपको बताया था जो टी आई प्लाज्मिड था उसके अंदर एक रीजन प्रेजेंट था विर जीन्स और वायरुलेंस जीन्स, जो कि क्या करवाती हैं, इन्फेक्शन करवाती प्लांट को, और दूसरा उनका रोल क्या होता है, जो टी डी एन ए होता है उसको ट्रांसफ़र करवाती हैं। जो वायरुलेंस जीन्स होती है वो खुद जो प्लांट सेल का जीनोम है उसमें इंसर्ट नहीं होती, लेकिन वो सिर्फ क्या करवाती है, they are essential for the transfer of T D N A into the plant cell genome. Plant cell के जीनोम में टी डी एन ए को ट्रांसफर करवाने के लिए एसेंशियल होती हैं genes. The transfer and integration of T D N A into the genome of plant cell, यानी जो टी डी एन ए है उसको प्लांट सेल में ट्रांसफ़र एंड इंटीग्रेशन करने के लिए जीन्स रिक्वायर्ड होती है, जिन्हें हम क्या बोलते हैं, वायरुलेंस जीन्स और vir genes. These vir genes are organised into the several operons, यानी ये जो जीन्स होते हैं ये ओपेरन की फॉर्म में क्या होती है, ऑर्गेनाइज्ड होती है। ओपेरन कौन कौन से ओपेरन होते हैं, vir A, vir B, vir C, vir D, vir E, vir F, vir G and vir H. Operons present होते हैं। किसी के अंदर क्या होता है, जैसे विर ओपेरन डी है तो इसके अंदर दो जीन्स प्रेजेंट होती है, D one and D two. जो विर बी होता है उसके अंदर इलेवन जीन्स प्रेजेंट होती है, vir B one, B two, B three, B four, B five, B six, B seven, B eight, B nine, B ten and B eleven. जो विर ए होता है उसके अंदर सिंगल जीन प्रेजेंट होती है, विर जी के अंदर भी क्या होती है, सिंगल जीन प्रेजेंट होती है, विर ई के अंदर कितनी थ्री जीन्स प्रेजेंट होती है, vir E one, E two, E three. तो ओपेरॉन के अंदर क्या हो सकता है, होता है मोर देन वन जीन्स भी प्रेजेंट होती है, इसलिए हम क्या बोलते हैं इसे विर ओपेरॉन्स, यानी vir operon A B C D E F G H. और ये किस पे प्रेजेंट होते हैं, जो विर रीजन होता है टी आई प्लाज्मिड के ऊपर, उस पर प्रेजेंट होते हैं, present on the T I plasmid of the vir region.
वायरुलेंस रीजन में जो डिफरेंट विर ओपेरन्स प्रेजेंट होते हैं वो कौन कौन से होते हैं? Vir A B C D E F G and H. जो vir A G and F होता है उसके अंदर क्या होती है? सिंगल जीन होती है, ओनली सिंगल जीन प्रेजेंट होती है vir region A G and F में। जो विर ई एंड सी होता है उसमें टू जीन्स प्रेजेंट होती है, यानी vir E one and vir E two, vir C one C two. जो विर डी रीजन होता है उसके अंदर क्या होती है? फोर जीन्स प्रेजेंट होती है, vir D one, D two, D three and D four. जो विर बी रीजन होता है उसमें इलेवन जीन्स प्रेजेंट होती है, one two eleven, B one, B two, B three up to B eleven. उसके बाद है जो डिफरेंट जीन्स होती है उनका फंक्शन क्या है, यानी जो डिफरेंट विर रीजन्स प्रेजेंट होते हैं, विर जीन्स होती हैं, उनका फंक्शन क्या है डीएनए ट्रांसफर में, रोल क्या है। Only vir A and vir G genes are expressed constitutively, यानी जो केवल दो जीन्स ऐसी होती है जो कि कॉन्स्टिट्यूटिवली एक्सप्रेस्ड हो जाती है, यानी जिसके लिए किसी ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर की हमें रिक्वायरमेंट नहीं होती है, वो कौन से होती है? Vir A and vir G genes. ये क्या होती है? कॉन्स्टिट्यूटिवली, यानी अपने आप क्या हो जाती है? एक्सप्रेस हो जाती है, इनको कोई स्टिमुलस मिलना चाहिए बस। The transcription of all other operons in the vir region is tightly regulated by the two proteins vir A and vir G. यानी vir A and vir G genes क्या होती है? वो तो कॉन्स्टिट्यूटिवली एक्सप्रेस्ड हो जाती है, लेकिन जो अदर जीन्स होती है जैसे E, C, F, D and B, in genes के एक्सप्रेशन के लिए क्या होता है, ये रेग-, टाइटली रेगुलेटेड होती है बाय टू प्रोटीन्स, जिनका नाम क्या होता है? Vir A protein and vir G protein, encoded by vir A operon and vir G operon. यानी जो विर जी जीन है वो तो किसके लिए कोड करेगी? विर जी प्रोटीन के लिए, एंड जो विर ए जीन है वो किसके लिए कोड करेगी? विर ए प्रोटीन के लिए। और ये दोनों प्रोटीन क्या करवाते हैं, ये vir B C D E है इन या फिर जी एच है, इनके एक्सप्रेशन में, अ, एक्सप्रेशन को कंट्रोल करते हैं या रेगुलेट करते हैं। कौन करता है regulate? Vir A and vir G genes. हम जो ऐसे लिखते हैं विर ए, यदि पहला लेटर स्मॉल है तो इसका मतलब क्या है, ये जीन को रिप्रेजेंट करता है। विर ए होता है तो हम इसे क्या लिखेंगे? जीन। एंड we को हमने कैपिटल लिख दिया vir A, then it is the product encoded by this, यानी ये इसका क्या है? प्रोटीन। तो हम प्रोटीन को कैसे लिखते हैं, जहाँ पर भी कहीं जीन या उसके प्रोडक्ट की बात आती है तो हम कैसे लिखते हैं, ये क्या है? प्रोटीन, यानी we capital है। और जीन को हम कैसे लिखेंगे? स्मॉल we से, यानी फर्स्ट लेटर स्मॉल होना चाहिए। तो ये क्या है, दो protein vir A and vir G जो कि रेगुलेट करते हैं expression of the vir D, vir B, vir E and vir C के एक्सप्रेशन को।
विर ए, सबसे पहले बात किसकी करते हैं? विर ए, क्योंकि सबसे पहला रोल किसका होता है टी डी एन ए ट्रांसफ़र में या फिर इन्फेक्शन में, वो किसका रोल होता है? विर ए का। विर ए जो प्रोटीन होता है वो रिसेप्टर का काम करता है कुछ for the certain phenolic compounds, यानी प्लांट सेल जब इंजर्ड होती है तो वो इंजरी के दौरान कुछ फिनोलिक कंपाउंड रिलीज करती है। मोस्टली क्या होता है फिनोलिक कंपाउंड? एसिटोसिरंजोन। एसिटोसिरंजोन से क्या होता है, जब रिलीज होता है तो जो बैक्टीरियल प्लाज्मिड के अंदर विर ए प्रोटीन है वो एज ए रिसेप्टर काम करता है। किसका? एसिटोसिरंजोन या फिर दूसरे कोई फिनोलिक कंपाउंड। मोस्टली तो क्या रिलीज होता है? एसिटोसिरंजोन। एसिटोसिरंजोन के लिए रिसेप्टर का काम कौन करता है? विर ए प्रोटीन जो, और एसिटोसिरंजोन को रिलीज कौन करता है? Plant cell. जब ये एसिटोसिरंजोन इस रिसेप्टर के साथ विर ए रीजन के साथ यानी बाइंड हो, विर ए प्रोटीन के साथ बाइंड हो गया तो क्या होगा, इसका फॉस्फोराइलेशन हो जाता है, यानी विर ए का ऑटोफॉस्फोराइलेशन हो जाता है, इसके साथ फॉस्फेट ग्रुप अटैच हो जाता है। Then this phosphate group, फिर उसके बाद क्या होता है, ऑटोफॉस्फोराइलेशन होने के बाद क्या होता है, ये जो विर ए जीन है ये क्या कर जाती है, एक्टिवेट हो जाती है। फिर ये क्या करेगी, अपना फॉस जो फॉस्फेट ग्रुप है उसको किसको ट्रांसफर कर देगी, नेक्स्ट जो जीन है, सीक्वेंस जीन है वो कौन सी है, vir G gene. Vir G protein को या विर जी जीन को क्या कर देगी, ट्रांसफर कर देगी। विर जी प्रोटीन को कौन एनकोड करता है, विर जी जीन। सबसे पहले क्या हुआ, इन्फेक्टेड प्लांट सेल ने क्या किया, एसिटोसिरंजोन रिलीज किया। फिर उसके बाद विर ए जीन ने क्या किया, एज ए रिसेप्टर वर्क किया एसिटोसिरंजोन के लिए। एसिटोसिरंजोन एंड विर ए प्रोटीन की क्या हुई, बाइंडिंग हुई। बाइंडिंग होने से क्या हुआ, विर ए प्रोटीन का ऑटोफॉस्फोराइलेशन हो गया। ऑटोफॉस्फोराइलेशन होने के बाद क्या हुआ, जो विर जी जीन है उस विर ए ने उसको अपना फॉस्फेट ग्रुप ट्रांसफर कर दिया। इससे क्या हुआ, जो विर जी जीन ने विर जी प्रोटीन को एन कोड की करके विर जी प्रोटीन की फॉर्मेशन की। उसके बाद ये जो विर जी प्रोटीन है ये क्या करेगा, जो रिमेनिंग जी विर जी जीन्स है जैसे बी डी ई सी, उनको क्या कर देगा, एज ए ट्रांसक्रिप्शनल एक्टिवेटर का काम करेगा। यानी वो जो जीन्स थी उनके लिए ट्रांसक्रिप्शन एक्टिवेटर का काम करेगा और क्या करवाएगा, ट्रांसक्रिप्शन एंड ट्रांसलेशन करवा के प्रोटीन सिंथेसिस करवाएगा। जो जैसे विर डी जीन होती है वो क्या होती है, as a endonuclease, vir D one क्या होता है, एज ए एंडोन्यूक्लियस वर्क करता है। तो एंडोन्यूक्लियस क्या होता है, एक एंजाइम, एंजाइम क्या होता है, प्रोटीन। तो ये जीन क्या होती है, प्रोटीन के लिए कोड करती है। सिमिलरली जो विर बी जीन होती है वो बाइंडिंग में हेल्प करती है। सब जो वीर ई है उसका सिमिलर फंक्शन होता है, एक तो ये चैनल क्रिएट करते हैं और दूसरा ट्रांसपोर्ट में हेल्प करती है। तो ये क्या है, जो डिफरेंट जीन के एक्टिवेशन के लिए कौन वर्क करता है, ट्रांसक्रिप्शन एक्टिवेटर के लिए विर जी। और विर जी को एक्टिवेट कौन करता है, विर ए। विर ए को एज ए रिसेप्टर एक्टिवेट कौन करेगा, या स्टिमुलस, कौन सा स्टिमुलस होता है, एसिटोसिरंजोन।
Vir A and vir G gene के बाद है विर डी जीन का रोल। विर डो, विर डी जो जीन थी उसके ओपेरन के में अंदर चार genes present, D one, D two, D three and D four. Mainly role किसका होता है? डी टू का होता है। तो डी टू क्या है? जो साइट स्पेसिफिक एंडोन्यूक्लियेज, यानी डी टू जो जीन है वो एक एंडोन्यूक्लियेज एंजाइम के लिए कोड करती है और ये एंडोन्यूक्लियेज एंजाइम क्या करवाता है, जो टी डी एन ए है उसको प्लाज्मिड से अलग करवाता है। D two is required for the nicking of a super coiled D N A, यानी जो टी आई प्लाज्मिड के अंदर डीएनए की सुपर कोइलिंग होती है उसकी क्या करवाता है, निकिंग, यानी एक स्ट्रैंड को कट करवाता है या अलग करवाता है। जो डी टू होता है वो क्या होता है, एक एंडोन्यूक्लियस एंजाइम यानी एक डीएनए को कट करवाता है। जो टी डीएनए होता है उसकी सिर्फ एक स्ट्रैंड क्या करती है, प्लांट सेल या जीनोम में इंसर्ट होती है, यानी टी डीएनए की दोनों स्ट्रैंड प्लांट सेल के अंदर ट्रांसफर नहीं होती, सिर्फ एक स्ट्रैंड होती है और उस एक स्ट्रैंड को ट्रांसफर करवाने में मेन रोल किसका होता है, D two and E two का। डी टू का तो क्या फंक्शन है, ये बहुत एंड एंडोन्यूक्लियस का वर्क भी करता है और क्या करता है इसमें nuclear localising sequence present, nuclear localising signal present होता है, जो कि क्या करता है, जो सिंगल स्ट्रैंडेड, अ, डीएनए है यानी सर्कुलर जो डबल स्ट्रैंडेड डीएनए था उसको एंडोन्यूक्लियस एंजाइम के हेल्प से क्या कर दिया, एक सिंगल स्ट्रैंडेड, अ, डीएनए स्ट्रैंड है उसको फिर जो प्लांट सेल का न्यूक्लियस है उस तक कौन लेके जाएगा, vir D two, nuclear localising signal NLS होता है विर डी टू जीन में। उसके बाद है जो विर डी वन जीन होती है वो क्या करती है, as a helper of D two gene का हेल्पर के लिए एज ए हेल्पर वर्क करती है। डी टू का फंक्शन तो क्या था, एक तो एंडोन्यूक्लियस का वर्क करता है, दूसरा एनएलएस यानी न्यूक्लियर लोकलाइजिंग सिग्नल। फिर उसके बाद है vir C one and C two. जो विर सी वन होता है उसका क्या फंक्शन होता है, it binds to the overdrive site और ओवरड्राइव सीक्वेंस, यानी टी डी एन ए के बाहर फ्लैंकिंग रीजन में जो सीक्वेंस प्रेजेंट थी हमने उसे क्या बोला था, ओवरड्राइव सीक्वेंस, राइट बॉर्डर की साइड प्रेजेंट थी overdrive sequence, helps in the cleavage of DNA in the Agrobacterium. Vir C one gene का क्या रोल होता है, एक तो ये, अ, ओवरड्राइव सीक्वेंस पे बाइंड करेगी और दूसरा क्या करवाती है, यदि ओवरड्राइव सीक्वेंस पे बाइंड कर गई तो इसका फंक्शन क्या हो गया, इसका मतलब ये डीएनए को क्लीव करवाएगी, क्योंकि ओवरड्राइव सीक्वेंस से ही क्या करवाना हमें, डीएनए को कट करवा के प्लांट सेल के अंदर ट्रांसफर करवाना है। जो विर सी टू होती है उसका फंक्शन अभी तक स्टिल फंक्शन इज अननोन। उसके बाद है विर बी जीन। जो विर बी जीन होती है वो किसके लिए एसेंशियल होती है, ट्यूमरोजेनेसिस यानी ट्यूमर फॉर्मेशन के लिए एसेंशियल होती है vir B gene, except B one. B one को छोड़ के जितनी भी बी जीन्स, अ, है B two, B three up to B eleven, वो सारी किसके लिए होती है? ट्यूमर फॉर्मेशन में, ट्यूमर फॉर्मेशन के लिए एसेंशियल होती है। उसके बाद है vir E two. Vir E E जो थी वो दो टाइप की थी, E one and E two. Main role किसका है? Vir E two. Vir E two क्या होता है? सिंगल स्ट्रैंडेड बाइंडिंग प्रोटीन के लिए कोड करती है। और ये सिंगल स्ट्रैंडेड बाइंडिंग प्रोटीन क्या करता है, जो डीएनए के सिंगल स्ट्रैंड हमने कट करवा के आइसोलेट अलग करवाई है, उसको क्या करवाएगा, ये सिंगल स्ट्रैंडिंग बाइंडिंग प्रोटीन उस पर अटैच हो जाता है, ताकि जो बैक्टीरिया का कोई दूसरा एंडोन्यूक्लियस एंजाइम उस स्ट्रैंड को फर्दर कट ना करवा इसके लिए। इसके लिए जो विर ई टू होता है वो single stranded binding protein attach हो जाता है। And it is also contain nuclear localizing sequence, यानी इस पे भी एन एल एस प्रेजेंट होता है। D two and E two का रोल क्या होता है, इनमें एन एल एस प्रेजेंट होता है, यानी ये बैक्टीरियल सेल से जो डीएनए के सिंगल स्ट्रैंड है उसको प्लांट सेल के न्यूक्लियस तक लेके जाएंगे। उसके बाद है विर एच, नॉन एसेंशियल, यानी ये एक नॉन एसेंशियल जीन है, इसकी रिक्वायरमेंट एसेंशियल नहीं है। And it is may be involve in detoxification of plant phenolics, यानी ये इन्वॉल्व हो सकती है डिटॉक्सिफिकेशन ऑफ प्लांट फिनोलिक के डिटॉक्सिफिकेशन के लिए। उसके बाद कौन सी जीन है? Vir F, host range factor, यानी ये जो जीन होती है ये कहाँ वर्क करती है, जब प्लांट जो डीएनए है वो प्लांट सेल के अंदर चला जाए तो ये वर्क कहाँ करेगी, प्लांट सेल में जाके करेगी। रेगुलेट सेल डिवीजन, यानी प्लांट के अंदर क्या है, फिर सेल सेल डिवीजन को रेगुलेट करेगी, यानी कंटिन्यूसली डिवाइड करेगी सेल को, तभी क्या होगा, ट्यूमर फॉर्मेशन। ये सेल डिवीजन को रेगुलेट करती है। उसके बाद कौन से, vir J, it may have role in the T D N A strand export, यानी इसका स्पेसिफिक फंक्शन तो नहीं पता, लेकिन इसका रोल किसके अंदर हो सकता है, T D N A strand export में, या फिर attachment of Agrobacterium to plant cell. जब एग्रोबैक्टीरियम प्लांट सेल के साथ अटैच करता है तब उस किसका रोल होता है, विर जे, एंड दूसरा किस में होता है, T D N A strand export में होता है।